आज हम लोग जानेंगे कि थ्रस्ट ब्लॉक क्या होता है। इमेज में आप देख सकते हैं कंक्रीट का ये पोर्शन कहलाता है थ्रस्ट ब्लॉक। एक concrete pipe restraint that prevents the main line from moving by transforming pipe loads mainly due to pressure thrust. इसका मतलब ये है कि मान लीजिए आपकी पाइप है जिसमें पानी का फ्लो हो रहा है, ठीक है, पानी यहाँ से गया और ऐसे की तरफ टर्न होके चला गया। तो इस समय क्या होता है, जहां पर ये जॉइंट होता है, जहां पर 90 डिग्री या 45 डिग्री का एंगल होता है, यहां पर बाहर की तरफ एक थ्रस्ट लगता है, ठीक है, एक प्रेशर पड़ता है। इस पोर्शन पर पाइप के टूटने का, फटने का चांस रहता है। इसी वजह से यहां पर एक कंक्रीट का एक ब्लॉक रख दिया जाता है जो कि थ्रस्ट को रजिस्ट करता है और पाइप को फटने से बचा देता है। आपका थ्रस्ट ब्लॉक किसी भी एंगल पर प्रयोग किया जा सकता है। आपकी जो मेन लाइन होती है जिसपे पानी का प्रेशर बहुत ज्यादा होता है, उसी में प्रायः यह प्रयोग किया जाता है। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you.